क्या कहते हैं प्रधान मंत्री मेरे प्यारे देश वास्यों क्या कहते हैं प्रधान मंत्री भाईयों बहनों आज विश्व में भारत की अपनी एक गरीमा एक गवरो उसका आनुभाव आप भी करते होंगे पूरी दुनिया आज भारत के प्रती बहुत आशा की नजर से देख रहे हैं भारत का नाम सुनते हैं इंडिया सुनते ही आपको जिन जिन विदेश्क में लोगों से मिलते हो आपको भी बहसुष होता है यह नहीं होता है आपको भी जहान में आता है कि दुनिया का नजरिया बढ़ला है पहले लोग मिलते हैं अब मिलते हैं तो बड़ी गरम जोसी से मिलते हैं पहले हाथ मिलाते थे अब हाथ पकड़ के रखते हैं ये बदलाव जो है ये बदलाव ही भारत की सभलता है कि एक निशानी के रूप में है बिश्वा आज भारत को एक सक्ति के रूप में पहचान रहा है बिश्वा आज भारत को एक संभाव नाओ की भूमी के रूप में देख रहा है और हमारी भी कोशिश है कि भारत का स्थान अब दुनिया में औरों के साथ बरा बरीका होना चाहिए और हम दुनिया से अब महरबानी नहीं चाहते अगर हम चाहते हैं तो बराबरी चाहते हैं बराबरी और मैं अठारा महिनों के अनुभाव से कह सकता हूँ कि आज भारत के साथ जो भी बात करता है वो बराबरी से बात करता है जोड़ना चाहता है तो वीन वीन की फर्मिगला के साथ जोड़ना चाहता है आगे बढ़ना चाहता है तो कदम से कदम मिला करके आगे बढ़ना चाहता है और ये आने वाले उत्तम भविश के सुप्र संकेत के रुप में मैं देखता हूँ आज दुनिया में कोई भी इंस्टिटूशन होगी चाये वर्ल बैंक हो, आयमेब हो, दुनिया की कोई भी रेट्रिंग एजन्सी हो हर कोई एक स्वर से कहता है कि भारत विश्व के बड़े देशों की सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाली एकोनोमी है बहुत तेज गती से बढ़ने वाली एकोनोमी है दुनिया ने एक टांसफरंसी इंटरनेशनलिस प्रकार का रिट्रिंग करते है कि वो कौन देश हैं जहां ब्रस्चाचार कम है और ब्रस्चाचार कम हो रहा है हम जानते हैं हमारे देश में ये बड़नामी हमको हमारे सर पे लिखी हुई है दिमक की तरह प्रस्चाचार ने हमें तबाह करके रखा हुआ है लेकिन क्या दिमक की दवाई नहीं है क्या और दवाई होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए जन्ता का पैसे का पाई पाई का हिसाथ जन्ता को मिलना चाहिए क्या किसी के घर के घर भरने के लिए जन्ता के धन होता है क्या और इसके भाईयों हमने कदम उठाएं उसका परणाव यह हुआ है कि ट्रांस्परंसी इंटरेशनल नाम की इंस्टिटूशन उसने भारत को पहले की स्थिती से दस पॉइंट आगे करकर के हमारे यहां ब्रस्टाचा कम हुआ है उसको सटिफिकेट दे दिया है पहली बार पहली बार हम चाइना से अच्छी स्थिती में आ गए हैं जो कभी नहीं आते हैं इस आप लूइंग बिज्रेस इस आप लूइंग बिज्रेस में हम दुनिया के आखरी छोड़ पर खड़े थे हम ले कुछ कदम उठाएं कुछ निर्ड़ें किये आज हम बहुत तेजी से हमारा नमबर उपर की और जा रहा है और देखते ही देखते सुफल उसके नजर आने लगे हैं मेरा कहने का ताथ पर यह हैं हमें आदुनिक भानत बनाना है क्लीन इंडिया हो स्कील इंडिया हो डिजिटल इंडिया हो इन सबे छेत्रों में हम कार्यकों नहीं उचाईयों पर ले जाने की जिसा में एक भरपूर प्रयास कर रहे हैं विश्वजिन समस्याओं से जूज रहा है उसके दो प्रमुख समस्याओं हैं सारी दुनिया के जितने भी नेता जब भी मिलते हैं इन दो बातों उसकी परिशानियों की चर्चा करते ही करते हैं एक आतंक वाद दूसरा ग्लोबल वार्मिंग आतंक वाद हो या ग्लोबल वार्मिंग हो सारी मानवजाद को बचाने के जिम्मेवारी सभी देशों की है मानवता में विस्वास करने वाले हर नागरिक की है और भारत भारत इसके लिए सही रास्ता दिखा सकता है महत्मा गांदी का जीवन महत्मा गांदी के उपदेश महत्मा गांदी का अहिंसा का सस्त्र उसमें वो ताकत है अगर आज के परिप्रेक्ष में विश्वा गांदी को समझेने का प्रयास करें तो आतंगवाद से मुक्ति का रास्ता भी मिल सकता है और ग्लोबल वार्मिंग से मुक्ति का भी रास्ता मिल सकता है क्योंकि घांदी इतने दिल के दरश्टा है और इसलिए भारत की वो भी जिम्मेवारी है कैसे संकट की घड़ी में मानवता के कल्यार के लिए विश्वकों इन समस्याँ से बाहर रिकलने के लिए भारत अपनी भूमे का निभा रहा है और आगे भी निभाता रहेगा यह मैं आप मेरे देश्वास्यों को विश्वास दिलाता है मैंने कहा था ग्लोबल वार्मिंग की चिंता है भारत ने बिड़ा उठाया है दो चीजों का एक हम दुनिया को सुर्य प्रुत्र राष्ट वो देश जिनको सुर्य की शक्ति का अधिक लाम मिलता है जाग गर्मी रहती है उजाला रहता है पूरे विश्व के ऐसे देशों का हम एक संगठन करना चाहते हैं भारत ने बिड़ा उठाया है कि दुनिया में एक सो दो देश ऐसे हैं कि जिनको सहज रुप से सुर्य सक्ति का लाम मिलता है वो एक प्रकार से सुर्य पुत्र राष्ट है दुनिया में पैट्रल वाले देशों का संगठन है जी सेवन है जी क्वेंटी है आशियान है सब कुछ है लेकिन सुर्य पुत्रों को कभी खटा किसी ने नहीं किया हमने विड़ा उठाया है दुनिया के सुर्य पुत्रों के खटा करें यह देश मिल करके सोलान एनर्जी में रिसर्ट करें रिन्यूबल एनर्जी में रिसर्ट करें शुर्य शक्ति का जीवन में कैसे सरवादी कुपियों हो प्राकूरती की रक्षा हो बारा साल में तैंस में बहुत पानी बहे चुका है तब मैं जब आया था और आज जब आपके बीच में आया हूँ तो देश वासियों ने मुझे एक नई जिम्मेवारी दी है और उस नई जिम्मेवारी को पूरा करने के लिए भरपूर्थ कोशिश कर रहा हूँ और मेरे प्यारे देश वासियों मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ जो सपने आपने देखे हैं जो सपने हर हिंदुस्तानी ने देखे हैं जो सपने पूरे करने का सामर्थ भारत में हैं कि मैं भली भाती अनुभाव कर रहा हूँ पिछले अठारा महिने के अनुभाव से मैं कह सकता हूँ कि भारत को गरीब रहने का कोई कारण नहीं है हमें बीना कारण गरीबी को पाल करके रखा है और पता नहीं क्यों आदतन हमें गरीबी को पुशकारने में जरा मजा आने लग दिया भारत सामर्तमान है सबासो करोड देश्वासी दोसो पचास करोड भूजाएं और वो देश जिसमें 800 मिलियन 65 प्रतिसद जनसंग्या 35 साल से कम उमर की हो भारत जवानी से लबालब भरा हुआ देश है और जिस देश के पास इतने युवा हो वो देश अब पीछे नहीं रह सकता अई वो देश विकास की स्यात्रा में अब रुक नहीं सकता है कुछ समय पहले हर्याना जहां वार यहां बेटा और बेटी के रेश्यो में बहुत बड़ा अंतर है मैंने कब यहन चलाया वहां बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ शुवात मैंने हर्याना से की और उसका असर ऐसा था कि एक छोटे से गाओं के एक सरपंच ने सेलफी बिट डॉटर ऐसा एक प्रयोग किया मेरे ध्यान में आया मैंने उसकी भी तारीत की और मैं हरान था सारी दुनिया में हर किसी के मुबाईल का इंट्रेस्ट बन गया था सेलफी बिट डॉटर एक जनांदोलन खड़ा हो गया दुनिया के बड़े बड़े राजनेता हो सिख्षा जगत के बरिष्ट लोग हो आर्थी जगत के बरिष्ट लोग हो हर किसी ने अपनी बेकी के साथ सेलफी निकाल करके मुबाईल फोन पर सर्कुलेट किया मा बेटियों का गवर बठाने का एक अभियान चल पड़ा ये हैं मेरा हिंदुस्तान ऐसे लाखों लोग हैं जहादी वास्यों के बीट जा करके बहां के एक कठिनाई को भी जी करके कोई शिक्षा में लगा है कोई लोगों को हेल्थ की चिंता कर रहा है कोई लोगों के संसकार की चिंता कर रहा है दूर सुदूर गावों में ऐसे अनेक तपस्री लोग बैठे हैं जो जीवन में समाज सेवा का वरत ले करके काम कर रहे हैं क्या कहते हैं प्रधान मंत्री